phone ko restart kaise karen? हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं batane wala hu कि आप अपने phone ko restart kaise karen और रीसेट और restart का मतलब क्या है और दोस्तों इसमें फ़र्क क्या है वो मैं आपको batane wala hu. और दोस्तों यहाँ पे restart करने से होता क्या है वो भी मैं आपको इस वीडियो में सारा का सारा सेटिंग आपको batane wala hu कि आप किस तरीके से आप अपने phone ko restart कर सकते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कैसे किया जाता है तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर आप सभी को मैं इसी के बारे में batane wala hu. तो सबसे पहले ये बात कर लेते हैं रीसेट और restart का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों रीसेट का मतलब ये होता है कि अगर आप अपने phone को रीसेट करते हैं तो दोस्तों आपका जो डेटा है वो सारा का सारा डिलीट हो जाता है। यानी दोस्तों आपका फ़ोन पहले जैसा हो जाता है जैसे आप यहाँ पे किसी शॉप से नया खरीद के लाते हैं उस तरीके का आपका हो जाएगा। और restart का मतलब ये है कि अगर आपके फ़ोन के अंदर डाटा नहीं चल रहा है या फिर कोई एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा है या फिर आपका ब्लूटूथ या फिर आपका नेटवर्क ये सब वर्क नहीं कर रहा है, छोटी मोटी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है restart करने से। तो आपको restart कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो restart करने के लिए आपको करना ये होगा, आपके मोबाइल के साइड में जो है आपको पावर ऑन ऑफ टाइप का एक बटन दिखेगा, आप देख सकते हैं। तो आपको इसको जो है प्रेस करके रखना है कुछ इस तरीके से और आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे जो है आपको एक रीबूट का ऑप्शन दिखेगा। किसी किसी फ़ोन में जो है restart का भी ऑप्शन रहता है। तो दोस्तों रीबूट और restart दोनों सेम ही है, आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, रीबूट के बटन पे क्लिक करके आपको अपने फ़ोन को एक बार रीबूट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है अगर ये पावर ऑन ऑफ आपका काम नहीं कर रहा है या फिर इसको दबाने से रीबूट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको जो है पावर वाला बटन और दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम डाउन का जो बटन होता है ना उसको दोनों को एक साथ प्रेस करके रखना है। और जैसे ही प्रेस करके रखिएगा तो दोस्तों आपके सामने जो है रीबूट का ऑप्शन आ जाता है। ये ऑप्शन जो है हर किसी फ़ोन में काम नहीं करता है, लेकिन दोस्तों ये ऑप्शन जो है किसी किसी फ़ोन में काम करता है। तो आपको जो है ये बात को ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद अपने फ़ोन को एक बार रीबूट कर दीजिए। तो हमने यहाँ पे रीबूट पे क्लिक कर दिया है, तो चलिए हम इसको रीबूट होने देते हैं। तो दोस्तों हमारा जो फ़ोन है वो रीबूट हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। रीबूट करने से जो है आपका छोटा-मोटा दिक्कत जो है वो सॉल्व हो जाएगा। और आपको मालूम चल गया होगा कि restart और रीसेट का मतलब क्या होता है और इसमें फ़र्क क्या है। तो कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।